सो, जहाँ पे हाईएस्ट पुट होते हैं वो सपोर्ट का काम भी करते हैं और जहाँ पे हाईएस्ट कॉल होते हैं वो रेजिस्टेंस का काम करते हैं। आप समझ लो जो मैंने ये 900 और 1000 लिखा है ये वो स्ट्राइक प्राइस है जिसने मुझे बचा लिया था। एनी आइडिया ये स्टॉक कौन सा होगा जिसने मुझे बचाया होगा? तो 880 is highest put open interest, यहाँ पर भी है 950। ये सब देखेंगे आप कंटिन्यू Unwinding चालू है, लेकिन ये पता चल गया कि यहाँ पे बाय तो नहीं बनता, मतलब सपोर्ट वीक होना चाहिए तो प्राइस में ब्रेकडाउन आएगा। अगर सपोर्ट स्ट्रांग होगा तो प्राइस में ब्रेकडाउन आएगा कैसे? नमस्ते फ्रेंड्स, बहुत बार मन में एक क्वेश्चन उठता होगा ना कि प्राइस न्यू रेंज में आ गया, अब यहाँ से और ऊपर जाएगा नहीं जाएगा, क्या करें क्या नहीं करें, हमें कोई उसका इंडिकेशन मिल जाए कि प्राइस यहाँ से और ऊपर जा सकता है कि नहीं। ऑप्शंस के केस में कुछ हद तक पॉसिबल है, हंड्रेड परसेंट तो किसी भी चीज़ की गारंटी नहीं होती है, प्रोबेबिलिटी होती है। तो प्रोबेबिलिटी में अगर मैं देखूं तो मुझे एक रेजिस्टेंस और एक सपोर्ट ये मिल जाता है open interest of option chain, मतलब जहाँ पे बहुत सारे पुट्स ओपन हैं वो हो गया हाईएस्ट पुट ओपन इंटरेस्ट, और जहाँ पे बहुत सारे कॉल्स ओपन हैं वो हो गया हाईएस्ट कॉल ओपन इंटरेस्ट। मैं उस कॉल पुट पे डिस्कस करूंगी जहाँ पे डिस्टेंस जो है करीब एट टू टेन परसेंट होता है। जहाँ सेम स्ट्राइक प्राइस पे highest call put open interest है उस पे वीडियो मैं किसी और दिन बनाऊंगी। आज जो मैं बना रही हूँ वो डिस्टेंस वाइज है, अप्रॉक्सीमेटली दोनों के बीच में एट टू टेन परसेंट का। ओके, अब प्राइस यहाँ से मूव होती है nine hundred. Let's say for example thousand is highest call open interest. यहाँ से प्राइस मूव हो गई और यहाँ तक पहुंची। अब एक यूफोरिया आ जाता है, अरे ये तो थाउजेंड जाने लग गया, हम फटाफट क्या करते हैं थाउजेंड या वन थाउजेंड ट्वेंटी या वन थाउजेंड फोर्टी का कॉल खरीद लेते हैं और वहीं पे हम ट्रैप हो जाते हैं और फिर अरे गलती हो गई, होता है। तो देखिए दो चीज़ है, अगर गलती हो गई तो स्टॉप लॉस हिट करने में बिल्कुल सोचिए मत, लेकिन गलती हो गई या नहीं हुई इसका पता कैसे लगाएं? तो फ्रेंड्स ये H C O I highest call open interest और highest put open interest, so जहाँ पे हाईएस्ट पुट होते हैं वो सपोर्ट का काम भी करते हैं और जहाँ पे हाईएस्ट कॉल होते हैं वो रेजिस्टेंस का काम करते हैं। अब जब प्राइस को ऊपर जाना होता है तो क्या होगा, उसको ब्रेकआउट देना पड़ेगा, राइट? यहाँ से ब्रेकआउट देना पड़ेगा। अब अगर ये ब्रेकआउट देगा तो जो 1000 पे बहुत सारे कॉल के ओपन इंटरेस्ट खड़े हैं वो कम होने शुरू हो जाएंगे, मतलब रेजिस्टेंस वीक हो जाएगा। और अगर वहाँ पर कॉल एडिशंस हो रहे हैं, मतलब लोगों में घबराहट नहीं हो रही, पैनिक नहीं आ रहा, इसका मतलब रेजिस्टेंस में दम नहीं है, शायद प्राइस घूम सकता है। तो ऐसी सिचुएशन में मैं कॉल बाय नहीं करूंगी, अगर कर लिया stop loss hit and out, right. तो ये एक तरीका होता है कि जिससे हम पता कर सकते हैं। फिर प्राइस वहाँ से जब नीचे आ जाए या मान लो नीचे हो, अब मुझे पता करना है कि प्राइस यहाँ से और नीचे जाएगा, 900 देख लिया ऊपर से नीचे आते हुए, अरे मज़ा आ गया, अब तो मैं यहाँ पे पुट ले रहा हूँ, पुट लिया, अरे गलती हो गई। तो वो ही गलती देखने के लिए मैं क्या करूँगी कि यहाँ पे पुट्स ऐड हो रहे हैं या रिड्यूस हो रहे हैं। ऐड का मतलब सपोर्ट स्ट्रॉन्ग, अगर रिड्यूस हो रहे हैं तो सपोर्ट वीक। अगर ये चीज़ मैं समझ जाऊं, मेरे दिमाग में बैठ जाए, accordingly I can take a trade. एक ऐसा ही केस कल हुआ था एंड मैं उसमें बच गई। क्यों? जस्ट विद this reading इसने मुझे बहुत हेल्प किया। आप समझ लो जो मैंने ये 900 और 1000 लिखा है, ये वो स्ट्राइक प्राइस है जिसने मुझे बचा लिया था। आपके लिए एक मिनट का पॉज लेके मैं ये पूछना चाहती हूँ, एनी आइडिया ये स्टॉक कौन सा होगा जिसने मुझे बचाया होगा? क्या आप कमेंट में लिख सकते हैं? और टाइम के साथ लिखिएगा कि आपने ये कौन से मिनट में देखा। देखने के बाद मत लिखिएगा, पहले आइडेंटिफाई करने की कोशिश करिएगा। लिख दिया नाम आपने? पहले आप नाम लिखिए, फिर मैं आपको बताती हूँ कि वो क्या था। चलिए, आई अज्यूम कि आपने नाम लिख दिया होगा। मैं पढ़ूंगी और उसको अगर मैंने लाइक कर दिया मतलब आप राइट हो, एडिट मत करना, ओके? ठीक है। इसका नाम है पेल।
तो चलिए इसे हम देखते हैं इसके Option Chain को। ये पेल का Option Chain है और अब हम इसके स्क्रीनशॉट जो मैंने लिया इसमें देखते हैं। हाईएस्ट कॉल ओपन इंटरेस्ट कहाँ था? इसी पे था। आज यहाँ पे भी ऐड हुआ है और यहाँ पे भी ऐड हुआ है, ये आज हुआ है। लेकिन अगर मैं ओपनिंग भी देखूं तो यहाँ पे 1600 थे, यहाँ पे अराउंड अबाउट 400, 300, 400 थे, यहाँ पे अराउंड अबाउट 100 ही थे। तो 1000 के ओपन इंटरेस्ट के एडिशन ने मुझे बचा लिया। वैसे ही आज भी मुझ में वही चीज़ आई कि क्या 900 तोड़ देगा। तो अब मैं यहाँ पे आती हूँ तो 880 is highest put open interest, यहाँ पर भी है 950। ये सब देखेंगे आप कंटिन्यू unwinding चालू है और यहाँ पे एडिशंस है, तो यहाँ पे प्राइस रुक सकती है।
अगर आप ये वीडियो अब तक देख रहे हैं तो I am sure कि आपको Options Trading में इंटरेस्ट है, पर क्या आप कॉन्फिडेंट इनफ हो ट्रेड करने के लिए? एक प्रॉफिटेबल ऑप्शन ट्रेडर बनने के लिए आपका ये जानना जरूरी है कि आपको ऑप्शन बाय करना चाहिए या सेल और डिफरेंट मार्केट डायरेक्शंस में कैसे ट्रेड करना चाहिए। अपसर्ज के प्लेटफॉर्म पे Jyoti Budhia Ma'am ने सारे कॉन्सेप्ट सिंपल लैंग्वेज और प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स के साथ सिखाए हैं, तो आज ही एनरोल कीजिए और एक कॉन्फिडेंट ट्रेडर बनिए।
अब इसे मैं चार्ट में अगर आपको दिखाऊं तो देखिए ऑलरेडी मेरी मार्किंग है यहाँ पर 1000 पे। कल ओपन हुआ, इसके ऊपर जाने लगा, लॉन्ग बिल्डअप वगैरह कुछ नहीं मिला था, लेकिन हाँ जब प्राइस यहाँ पे था तो लॉन्ग बिल्डअप दिख रहा था मुझे और मैंने उसी हिसाब से सोचा कि चलो इसमें हाथ डालते हैं। लेकिन जब आके ये देखा कि हज़ार के आसपास है और इसमें सबसे बेस्ट थिंग क्या है, ओ आई ऐड हो रहे हैं। देखिए मुझे ये नहीं मालूम पड़ता है कि यहाँ से रिवर्सल होके 900 जाएगा कि 800 जाएगा, ये बात सच है और मैं नहीं जानती, अभी तक उतनी मास्टरी नहीं आई है कि मैं ये समझ पाऊँ कि ये कल रिवर्स होके 900 हो जाएगा। उस लेवल पे पहुँचने में अभी भी मुझे टाइम लगेगा और पहुँच जाऊँ तो बहुत बड़ी बात हो जाएगी। लेकिन ये पता चल गया कि यहाँ पे बाय तो नहीं बनता है, कॉल बाय नहीं बनता है, और उसका नतीजा आज जो ये गैप डाउन ओपन होके नीचे आया, आई वॉज सो हैप्पी कि हाँ बच गई। This is the thing, ये इसी में नहीं है, सब में होता है कि जहाँ पर प्राइस एक बार टच कर जाए और वहाँ पर अगर मुझे हाईएस्ट कॉल ओपन इंटरेस्ट का रेजिस्टेंस एडिशन स्ट्रॉन्ग बनते जाएगा, स्टॉक में ब्रेकआउट का चांस कम बनेगा। अच्छा एक चीज़ और बताती हूँ, कल एक और स्टॉक में ऐसे ही हुआ था, Auro Pharma. Auro Pharma long buildup, long buildup होकर था ये 1500 के पास में, 1400 से स्टार्ट किया, 1 2 3 4 5, मैंने open interest, long buildup, short buildup with option chain पे ऑलरेडी एक वीडियो कर दिया है, आप समझिए ये उसका कंटिन्यूएशन है। तो वन वीक होल्ड करने के बाद मैंने देखा कि 1500 के हाईएस्ट कॉल ओपन इंटरेस्ट में unwinding नहीं हो रहा, वो कम नहीं हो रहे। इसका मतलब प्राइस को एक बार यहाँ पे रेजिस्टेंस आ सकता है। तो अगर मैंने इंट्राडे के लिए बाय किया या पोजिशनल के लिए बाय किया या ये वाला मेरा बाय खड़ा है, उसको एक बार एग्जिट करते हैं, कल की कल देखेंगे। ये सोच के मैं वहाँ से हट गई। आज जब मार्केट स्टार्ट हुआ, अभी की कैंडल शेप आपको ये दिख रही है, लेकिन अगर यही मैं इसको लोअर टाइम फ्रेम में लेके जाकर आपको दिखाती हूँ तो इसकी मॉर्निंग से कंस्ट्रक्शन ऐसी थी, कंटिन्यू डाउन ट्रेंड, और फिर इसने अप ट्रेंड लिया। अभी अप ट्रेंड लेके वापस 1500 के आसपास आया। तो क्या औरो फार्मा का Option Chain मुझे 1500 पे क्या दिखा रहा है? अभी भी 1500 पे ये मुझे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट ही बता रहा है विथ एडिशंस। जब तक यहाँ पर unwinding नहीं होगी मेरा बाइंग में कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। देखिए 10 5 15 रुपए की सवाल नहीं है, उसके बाद का मेरे पास हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जो है कॉल का वो 1600 पे है, 1600 है तो मतलब 15-20 रुपया भी अगर ऊपर सस्टेन हो जाता है तो कॉल अनवाइंड नहीं हो, थोड़ा सा सोचने वाली बात है। अगर next opening day of the market call unwind होता है plus open low with long buildup, ये सब सिनेरियो मेरे मैच होंगे, तभी मैं इसमें कॉल खरीदूंगी। लेट्स सी, कल तो छुट्टी है, how market opens on Friday. आज जब मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ, आज 14 अगस्त है और कल 15 अगस्त है। Happy Independence Day to all of you all. ये फ्राइडे को कैसे ओपन होगा, let us see. Same way जब ये नीचे था तो हमने कहाँ देखा था, हाईएस्ट पुट ओपन इंटरेस्ट कहाँ है, 1400। ये हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट्स में मूव हो रहा है। हम ये देख सकते हैं किसी भी Option Chain में सबसे पहली स्टडी यही होती है कि हाईएस्ट कॉल ओपन इंटरेस्ट और हाईएस्ट पुट ओपन इंटरेस्ट के बीच का जो डिफरेंस है वो अगर मोर देन फाइव परसेंट है, तब तो उसमें ट्रेड करके मज़ा आता है। नहीं तो दो तीन चार परसेंट तो हमारे ऐसे ही स्लिपेज में ही निकल जाते हैं, बिकॉज ओपन इंटरेस्ट को चेंज होने में और एडिशन होने में ही वो फटाफट दस पाँच पंद्रह रुपए तो निकाल देता है। तो अप्रॉक्सीमेटली इतना तो हमें चाहिए कि दो तीन परसेंट चलो हमारा स्लिपेज हो गया, लेकिन बाकी के पूरे आठ परसेंट तो हम कैप्चर नहीं कर पाते हैं या पाँच परसेंट कैप्चर नहीं कर पाते। लेकिन अगर हम उसका फोर फाइव परसेंट भी कैप्चर कर लें अंडरलाइन का, तो प्रीमियम का तो काफ़ी अच्छा कैप्चर कर सकते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं ये मुझे हाईएस्ट कॉल ओपन इंटरेस्ट और हाईएस्ट पुट ओपन इंटरेस्ट पे फोकस करवाकर ये बताती है कि यहाँ से एक ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन आ सकता है। थोड़ा हम ऐसे भी देख सकते हैं प्रैक्टिस के टाइम पर। लेट अस से हमने एफ एंड ओ की लिस्ट निकाली और ये सारे मेजर ब्रेकडाउन्स देखे। N M D C, N M D C क्योंकि पी एल तो अभी मैंने देख ही लिया आपके सामने, एन एम डी सी और डेली में देखते हैं यहाँ पर क्या हुआ है, गैप अप ओपन हाई, ये शॉर्ट बिल्डअप तो नहीं हुआ होगा ये टाइम पे, गैप अप ओपन हाई। तो क्या हाईएस्ट कॉल ओपन इंटरेस्ट इसके पास में था? देखते हैं एनएमडीसी की Option Chain में हाईएस्ट कॉल ओपन इंटरेस्ट कहाँ पर है। Do I have to tell you कि हाईएस्ट कॉल ओपन इंटरेस्ट 230 के आसपास है, राइट? इसके पास पहले नहीं है। और यहाँ पर मतलब मुझे यूफोरिया या पैनिक में नहीं आना है कि गैप अप ओपन हो गया, बाय द कॉल. थोड़ा सा शांति, अगर वहाँ पे हाईएस्ट कॉल ओपन इंटरेस्ट है उसको अनवाइंड होने दीजिए, वहाँ से भीड़ को कम होने दीजिए, तब ना रास्ता आगे का क्लियर होगा। लेकिन अगर ट्रैफिक जैम रहेगी वहाँ पे तो रास्ता कैसे क्लियर होगा? और अगर उसमें एडिशंस आ गया, ओपन हाई आ गया, तो फिर मुझे क्या देखना है कि सपोर्ट कहाँ पर है। तो चलिए देखते हैं सपोर्ट कहाँ पर है। अगर सपोर्ट मुझे दिख रहा है यहाँ पर 210 पर, क्या कहते हैं, इज इट 230 और 210, दोनों के बीच में कितना डिफरेंस है? एट टू टेन परसेंट है, right? Can I buy a put? Can I buy a put? Yes. तो let us see the strike, let us see the price.
प्राइस। देखिए, बहुत बार मुझे एक क्वेरी आती है कि ये चीज़ लाइव मार्केट में बताओ। My friends, it is very difficult in live market. Live market में मैं आपको स्टार्ट दिखा सकती हूँ, एंड तो नहीं दिखा सकती। रिजल्ट आते आते दो से तीन दिन भी लग जाते हैं, सेम डे भी आता है, नहीं तो मैं एक वीक लगता है। एक वीक एवरी डे उसको कैसे मैं कंटिन्यू लाइव रखूं, इसलिए मैं आपको एक गाइडेंस दे रही हूँ। और मैं जो आपको गाइड कर रही हूँ कि मैं जिस तरह से स्टडी करती हूँ, आप भी स्टडी करके देखो कि क्या ये सचमुच में इफ़ेक्टिव है। अगर आपको इफ़ेक्टिव लगे तो ट्राई करो ना। मैं लाइव में इतना सब कुछ दो दो तीन तीन दिन का लाइव नहीं दिखा सकूंगी। तो मैं जो बता रही हूँ आप ये देखना कि मैंने जो बताया उसके बाद का मैं यहाँ भी बता रही हूँ, 210 जो है वो Highest Put Open Interest है। क्या सिचुएशन बनी है यहाँ पे, पुट्स ऐड हुए हैं कि रिड्यूस हुए हैं? अब यहाँ पर अगर हम देखें तो पुट्स ऐड हुए हैं कि रिड्यूस हुए हैं, यहाँ पर भी ऐड हुए हैं, यहाँ पर भी ऐड हुए हैं, ये भी हाईएस्ट बनते जा रहे हैं। Let's say for example market next day gap down open होता है, 200 के पास होता है या 210 के आसपास होता है और ओपन लो बना के लॉन्ग बिल्डअप बना देता है। देखिए तो सही कि क्या होता है, मार्केट ऊपर जाता है कि नीचे जाता है। अगर उसे और नीचे जाना होगा तो क्या होगा, 210 के पुट में unwinding होगा, प्लस 200 के पुट में भी unwinding होगा। जैसे जैसे unwinding होगा, मतलब सपोर्ट वीक होना चाहिए तो प्राइस में ब्रेकडाउन आएगा। अगर सपोर्ट स्ट्रांग होगा तो प्राइस में ब्रेकडाउन आएगा कैसे? उसी तरह से अगर कॉल में रेजिस्टेंस मजबूत होगा तो ब्रेकआउट कैसे आएगा? रेजिस्टेंस को कमजोर होना पड़ेगा, वीक होना पड़ेगा, तभी जाके तो ब्रेकआउट के चांसेस हैं। यही चीजें आप Option Chain में जो मैंने अभी बताया है, अगर इसे देखें आप, जब भी ये रिलीज होगी वीडियो, आप इसको देख के इसके अकॉर्डिंग खुद से Option Chain को देखिएगा और उसके बेस पे करिएगा। मैं कभी ये नहीं कहती हूँ कि जो मेरी बात है उस पे 100% बिलीव करो, खुद ट्राई करो, खुद देखो, खुद सीखो। मैं सिखाने में बिलीव कर रही हूँ और मैं सिखा ही रही हूँ। मैंने इतने वीडियोस बनाए हैं अपसर्ज पे, आप उन सबको देखिए। अगर आप देखेंगे तो उसमें आपको नॉलेज मिलेगी। बहुत लोग ये भी कहते हैं कि आप एक पे स्टिक हुई चाहिए। भाई 38 इयर्स तो दे दिए इस मार्केट को, तो जितनी नॉलेज मेरे पास है पार्ट पार्ट में आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ और जब तक कर सकती हूँ मैं तो करूँगी। Let us see whether you accept और you don't accept. जिस दिन सब लोग ये कह दोगे कि नहीं भाई बंद कर दो, वो लास्ट डे होगा। बट टिल then जब तक मैं कर सकती हूँ मैं ये एजुकेशन कभी बंद नहीं करूँगी। और ट्राई करिएगा, ट्राई करके मुझे ये भी बताइएगा कि आपको और क्या सीखना है मुझसे। उसी टॉपिक पे मैं वीडियोस बनाऊंगी। जैसे जैसे आप लोग की डिमांड आती है वैसे वैसे मैं वीडियोस बनाती हूँ। जो आपको चाहिए वो मैं बना के देने को तैयार हूँ, लेकिन प्रैक्टिस आपको करनी है। बिना प्रैक्टिस किए हिम्मत मत हारिए। मैं ट्रेड करने के लिए भी नहीं कहती हूँ, मैं कहती हूँ पहले प्रैक्टिस कीजिए, देखिए कि राइट है कि रॉन्ग है। उसके बाद ये देखिए छोटा सा ट्रेड करके कि आपके बेनिफिट में है या नहीं है। इनिशियली ब्रोकरेज और टैक्सेस की चिंता मत कीजिए। और जहाँ तक रेगुलेशंस का सवाल है, रेगुलेशंस आएंगे जाएंगे। मैंने 38 इयर्स में कितने रेगुलेशंस के चेंजेस देखे होंगे जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते, उतने रेगुलेशंस देखे हैं मैंने। आने वाली जनरेशंस तो स्टार्ट ही नए रेगुलेशन से करेगी, तो सब उसी में ढलते जाएंगे और ढलना ही पड़ेगा, काम करना ही पड़ेगा, काम बंद तो नहीं कर सकते। तो प्रैक्टिस करिएगा और मुझे बताइएगा आपको और क्या नया टॉपिक सीखना है। Thank you so much.